दोस्तों रोजाना गुवर्मेंट जोब्स की अफ़िट सबसे पहले पाने के लिए यहां से अब्सक्राइब कीज़े और साथी साथ बेल आइकन को भी दबा ले इस वीडियो में आगे बड़े उससे पहले आप इसको यहां से लाइक कर दीजिये और साथे साथ इस वीडियो को WhatsApp ग्रूप और Facebook में ज़्यादा से ज़्यादा सेर कर दीजिए और कुछ बड़्यों के लिए आपको कोई भी आवेजन सुल्क जमा नहीं करना होगा जिया दोस्तों इन बड़्यों के लिए 14,000 से ज़्यादा खालिपद है इनके लिए online या फिर offline applications मगा गए है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस organization में किस post के लिए कितनी number of vacancies निकली है क्या उनके लिए eligibility criteria है कैसे आप one by one सभी की notification नाउलोड कर सकते हो और कैसे आप किसी भी post पर apply कर सकते हो पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रहे हैं हमारे साथ इस वीडियो में अंतक इस वीडियो को पूरा देखने पर यह आपके सभी solid out clear होगे तो चेलिए दोस्तों बिना कोई वक्त कोई शुरू करते हैं आज की आठ बड़ी बर्तियों की पूरी जानकारी जियाओं दोस्तों सुक्रुवार की आठ बड़ी बर्तिया है अलग-अलग आठ ओर्गनाइजिसन में बर्तिया निकली है फर्स्ट नमबर की जो जोब निकली है वो निकली है राजेंदर इंस्टिटूट ओप मेडिकल में स्वास्त भी वाक्य बढ़ती है पोस्ट है इसमें स्टाप नर्स की नंबरों फेकेंसी 362 है सेली की वही बात किज़े तो लेवल सेवन के इंतरकत परमा के लिए सेली प्रोवाइद की जाएगी वही बात योगेता की किज़े तो बीसी नर्सिंग में किसी रिकगनाई अप्लाई कर सकते हो या फिर बीसी पोस्ट रेटिफिकेट या इसके बराबर होना चाहिए तो भी आप अप्लाई कर सकते हो या फिर बीसी नर्सिंग में पोस्ट बेसिक और साथ साथ यहाँ पर इंडियन नर्सिंग काउंसिल और अस्टेट नर्सिंग काउंसिल से रिजि पलस आपको इस बर्ती के लिए कोई भी आवेदन सुल्क जमा नहीं करना होगा और नहीं कोई एक्जाम देना होगा जिया दोस्तों डायरेक्ट इसमें इंट्यू के माध्यन से आपका चैन किया जाएगा इस बर्ती के लिए आपको इसका एप्लिकेशन फॉर में डाउनलोड करना होगा इसके ओफिशियल पोर्टर से जो की है रिमसराची.org और बढ़ने के बाद में ओफिशियल एडरेस पर 30 अप्रेल 2020 तक सैंड कर देना होगा जिया दोस्तों एडरस और साथ यसाथ सर्विस प्री एक्जैमिनेशन 2019 के माध्यम से भरतिक की जाएगी वैरियस पोस्ट के लिए आपर नोटी जारी कर देगा है नंबर ओफ वेकेंसी की वहीं बात की जाए तो 1161 पद यहां पर खाली है वहीं बात से लिकी की जाए तो कुछ पोस्ट के लिए 15,600 से 49,100 है और कुछ पोस्ट के लिए 4,400 है वहीं बात एजुकेस्नल क्वालिफिकेशन के की जाए तो बी बी टैक एपलाई कर सकते हैं अलग-अलग डिसिप्लीन में आप बी बी टैक होनी चाहिए जिस भी डिसिप्लीन में आप एपलाई कर रहे हो उसमें होनी चाहिए तो आप इस रिजाओ के लिए है आयू की करना एक अगस्त 2019 से की जाएगी वहीं बात जोब लोकेशन की की जाए तो महराश्ट्रा जोब लोकेशन है इंडिया में आप किसी भी राजे से आवेदन कर सकते हो जन्रल या उबीसी के लिए 304 रुपे आवेदन सुल्क है सेस्ट के में एक्जाम पैटर्न आपको नोटिफिकेशन के अंतरकत जैगे है आप वहीं से चेक कर सकते हो इस बर्ती के लिए आपको ओनलाइन आवेदन करने होंगे वही बात ओफिसल पोर्टल की की जाए तो mpsc.gov.in या फिर महाँ mpsc.maonline.gov.in है इसी पोर्टल से आप ओनलाइन कर सकते हो सभी इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद वही बात डेट की किजए तो 3 अपरेल से इस बर्ती के लिए ओनलाइन आवेजन स्टार्ट हो चुके हैं आप 13 अपरेल 2019 तक ओनलाइन अप्लाइ कर सकते हो वही बात फीस पैमेंट की किजए तो लास्टेट 24 अपरेल 2019 है उसके बाद दोस्तों जो 3 अपर जोब निकली है वो निकली है पसुपालन विबाग में जिया दोस्तों पसुदन विकास मिसन ने नया नोटी जारी किया है जिसके तैत्वे आपर डिस्टिक कोडिनेटर अनिमल हैल्थ वर्कर और आर्टिफिसल इंसेमिनेटर के लिए आप एजवेट पास एपलाई कर सकते हैं पोस्ट वाइज आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की जानकारी नोटीस से रीड कर सकते हो एज लिमिट की बात किजे तो डिस्टिक कोडिनेटर के लिए 25 से 40 वर्स है और जो बाकी की दो पोस्ट है उनके लिए 18 से 40 वर्स आयूद स रुपे आवेजन सुलक के रूप में आपको जमा करना होगा सेलेक्शन होगा डोकुमेंट सहूर एक्सपीरियेंस के माध्यम से जिया दोस्तो बिना किसी एक्जाम और बिना किसी इंट्रू के इसमें आपका सीधा चेन किया जाएगा एपलाई ओनलाई कर सकते हो ओफिशि नहीं भरती आ गई है पोस्ट है इसमें लोकलक्स कम रिसर्च असिस्टेंट की नंबरों फेकेंसी जहां पर भी सेली 16500 परमा के लिए प्रोवाइड की जाएगी एलल भी एपलाई कर सकते हैं आयू सीमा मैक्सिमम 30 वर्स है जोब लोकेशन बैंगलूरू करनाट का है इंड प्लाई ओफलाइन कर सकते हो वहीं बात ओफिशल पोर्टल की की जाए तो करनाटका-judiciary.co.ni.in ये इसकी ओफिशल वेबसेट है इसी पोर्टल से आप इसका एप्लिकेशन फोर में डाउनलोड कर सकते हो और भढ़ने के बाद में ओफिशल एडर्स पर 22 अप्रेल 2019 तक सब् लिए है वोनिक लिए नेशनल इंस्टिट्यूट ओफ मेडिकल हैल्स एंड नियूर्यो साइंस में पोस्ट है इसमें सीनियर रेजिडेंट की नंबरों फेकेंसी छे है सेली 67,700 परमा के लिए प्रोवाइड की जाएगी MDA DNB एप्लाई कर सकते हैं IUCMA मैक्सिमम 25 वर्स है IUC इंडिया में आप किसी भी राजे से आवेदन कर सकते हो जन्नल और OBC कैटिगरी कैंडिडेट्स को 1500 रुपे आवेदन सुल्क के रूप में जमा करना होगा SST PWD को 1000 रुपे सुल्क जमा करना होगा सुल्क आप डिमांड राप्ट के माध्यम से जमा करा सकते हो इस बर्ती के लिए भी आपको कोई भी एक्जाम देने की जरूरत नहीं है जया दूस्तों इंट्यू के माध्यम से इसमें आपका चेंड किया जाएगा ओफलाइन आवेदन कर सकते हो इसके लिए आपको nimshans.ac.in इस पोर्टल से इसका एप्लिकेशन फोर में डाउनलोड करना होगा और भढ़ने के बाद में उफिसल आइडर्स पर सैंड कर देना होगा जिया दोस्तों इस बढ़ती के लिए आपको direct into attend करना होगा 16 अप्रेल 2019 सुबह 9 बजे आपको वाकिन into attend करना होगा वाकिन के माध्यम से आप इस बढ़ती पर apply कर सकते हो उसके बाद दोस्तों जो 6 नंबर पर जोब निकली है वो निकली है पंजाब एंड सेन बैंक में यहां दोस्तों बैंकिंग सेक्टर में आपर कैरियर बनाने का मौका है male hokey player और hokey player कलर के लिए आपर vacancies निकली है 11 vacancies आपर निकली है sale day male hokey player के लिए 30,000 परमा के लिए है hokey player कलर के लिए 31,540 है 10 वी बारवी पास apply कर सकते है आयू सीमा 15-28 वर्स है जोब लोकेशन पंजाब है इंडिया में आप किसी भी राजे से आवेदन कर सकते हो all other candidates के लिए 100 रुपे आवेदन सुल्क है CST EX Serviceman के लिए 50 रुपे सुल्क आपको जमा करना होगा सुल्क जमा करने का procedure आप notice से step by step चेक कर सकते हो selection होगा sports, performance, field trials, sports, qualification marks के माध्यम से apply offline कर सकते हो official website है phbindia.com जहां दोस्तो last state offline आवेदन करने की 18 अपरेल 2019 है उसके बाद दोस्तों जो seven number पर job निकली है वो निकली है राष्टिय संस्कित संस्तान में non teaching के आपर बढ़ती निकली है चोदा नंबरो फेकेंसी है sale 11,4 से 10 के अंतरकत प्रोवाइड की जाएगी इस भरती के लिए पांच वी, आट वी, बार वी, डिग्री और पोस्ट ग्रेजवेट डिग्री ओल्डर अपलाई कर सकते है आयू सीमा 18 से 37 वर्स है निउ डेली जोब लोकेशन है इंडिया में आप किसी भी राजय से आवेदन कर सकते हो आवेदन सुल्क की वही बात किज़े तो जन्रल या OVC के लिए 1000 रुपे है HC, ST, PWD के लिए 500 रुपे है सलेक्शन होगा रिटर्ण, टैस्ट, स्किल, टैस्ट और इंक्यू के माध्यम से ओनलाई अपलाई कर सकते हो ओफिशल वेबसेट है संस्क्रीट.NIC.IN इसी पोटल से आप ओनलाई कर सकते हो जो कि सटार्ट होंगे 22 अप्रेल 2019 से जै दोस्तो इसके उफिशल पोटल पर अप्लाई ओनलाई करने का लिंक बाई सप्रेल को ही एक्टिवेट के जएगा आप सबी से ओनलाई अप्लाई कर सकते हो लास्ट टेट अपलें ओनलाइन करने की दो मही 2019 है उसके बाद दोस्तों जो 8 और लास्ट नमबर पर जोब निकली है वो निकली है एर इंडिया एर ट्रांसपोर्ट सर्विस लिमिटिड में पोस्ट इसमें डिप्टी टर्मिनल मैनेजर, डिव्टी मैनेजर, कस्टमर एजेंट, रैंप सर्विस एजेंट, यूटिलिटी एजेंट, जूनियर एक्जिटीव और ओफिसर और साथ साथ असिस्टेंट की टंबर ओफ वेकेंसी 205 है सेली की वही बात किजाए तो डिप्ट डिव्टी टर्मिनल मैनेजर के लिए 60,000 परमा के लिए प्रोवाइड की जाएगी, डिव्टी मैनेजर के लिए 45,000, कस्टमर एजेंट के लिए 20,190, रैंप सर्विस एजेंट के लिए 20,190, यूटिलिटी एजेंट के लिए 18,360, जूनियर एक्जिटिव के लिए 25,300, पोस्ट के लिए 20,190 है, वही बात यूटियता की किजाए तो दसवी डिपलोमा ग्रेजवेट और पोस्ट ग्रेजवेट अपलाई कर सकते हैं, आयू सीमा मैक्सिमा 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 मैंट्टाइस, 25,500 वर्षा अलग-लग पोस्ट के लिए, वही बात आयू में छूट क के लिए 500 रुपे आवेदन सुल्क है, SCST EX अरिस्मान को कोई भी सुल्क जमा नहीं करना होगा, सेलेक्शन होगा रिटन टैस्ट और इंट्यू के मध्यम से, अपलाई ओफलाइन कर सकते हो, airindia.in, यह इसका official portal है, इसी से आपको इसका format डाउनलोड करना होगा, जिया दोस् अगर आपको बीन बर्तियों के बारे में और ज्यादा जानकारी चाहिए, तो उसके लिए आपको हमारी website का link नीचे description, पलस first comment box में मिल जाएगा, और इस page पर कौँचकर आप यहां से notification की PDF डाउनलोड कर सकते हो, और apply online के link भी यही पर दिये गए है, जिस बर्ति के लिए आ यह पी वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर पसंद आई है तो इसे like और share जरूर करें, सासा दोस्तों अगर आपने भी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम daily government jobs की ऐसी भी update अपलोड करते हैं